Hello students, class 8th. Once again I am here. I was telling you the question and answers of the chapter 4 of agriculture, the video 2 of the chapter. Give reasons बताए जाएँगे, कारण बताने हैं कि हमें क्या कारण है कि इंडिया के जो agriculture है प्राइमरी एक्टिविटी में माना जाता है। Agriculture क्यों प्राइमरी एक्टिविटी में माना जाता है? जैसे मैंने बताया था, अगर हम माइनिंग की बात करें एक, हंटिंग नंबर दो, agriculture कर रहे हैं हम नंबर तीन, माइनिंग, हंटिंग, agriculture, डिफॉरेस्टेशन हम कर रहे हैं नंबर फोर। तो ये सब प्राथमिक क्रियाओं में क्यों आता है, प्राथमिक क्रिया क्यों कहलाती है? वो सभी चीज़ें जब नेचर में करते हैं, जैसे लैंड है, वाटर है आपका, ये सभी चीज़ें नेचर में इंक्लूड है, तो कारण क्या है कि हम इसको agriculture को प्राइमरी एक्टिविटी बोल रहे हैं? तो आंसर लिखेंगे, in India agriculture is a primary activity because, कारण क्या है कि इंडिया में agriculture प्राइमरी एक्टिविटी क्यों है, इसके पीछे कुछ रीजंस हैं, वो हम बताने जा रहे हैं। ऑफ इट्स ट्रॉपिकल क्लाइमेट, यहाँ की गर्म और ठंडी, ट्रॉपिकल ना ज़्यादा गर्म है ना ज़्यादा ठंडी है, tropical climate and topography. Topography के कारण जैसे हम देखते हैं कहीं पर पहाड़ है, कहीं पर मैदान है, कहीं पर पठार है, एक, एक सेम स्ट्रक्चर तो नहीं है, तो टोपोग्राफी के कारण which is suitable for cultivation, जो कल्टीवेशन के लिए सूटेबल मानी जाती है ऐसी क्लाइमेट है यहाँ पर, इसलिए कृषि प्रधान देश माना जाता है। तो which is suitable for the cultivation. Number two कहता है more than sixty percent of the population is dependent on it. Sixty percent से ज़्यादा पॉपुलेशन किस पे डिपेंड है? इसी agriculture पे डिपेंड है, इसलिए भी ये प्राइमरी एक्टिविटी है लोगों की, मैं कह सकता हूँ कि इनकम का सोर्स है। Agriculture is a source of income for most of the people, because in India the people are illiterate. बहुत सारे जो पीपल है वो इलिटरेट हैं, उनको agriculture के न्यू टेक्निक्स के बारे में नहीं पता होता, न्यू टेक्नोलॉजीज के बारे में नहीं जानते हैं वो। तीसरा पॉइंट है जिसके कारण हम प्राइमरी एक्टिविटी में इंक्लूड कर रहे हैं agriculture को, need food security for feeding millions. Millions लोगों को फीड यानी कि भरण पोषण करने के लिए, फीडिंग करने के लिए फूड सिक्योरिटी जरूरी है, तभी तो हम मिलियंस लोगों को क्या करा पाएँगे, उनका भरण पोषण कर पाएँगे, फीड करा पाएँगे उन्हें। Different crops are grown in different season. अब ये कहता है अगला गिव रीजंस बताना है हमें।
नंबर वन था कि इंडिया में Agriculture को प्राइमरी एक्टिविटी क्यों कहते हैं। नंबर टू है डिफरेंट क्रॉप्स जो हैं are grown in different region, वो अलग-अलग रीजन्स में उगाई जाती हैं। क्यों उगाई जाती हैं? अलग-अलग रीजन में अलग-अलग फसल क्यों, अलग हर क्षेत्र में अलग-अलग फसल क्यों उगती है? यहाँ अलग फसल, किसी दूसरे एरिया में अलग फसल, कारण क्या है? Different crops are grown in different region because of following reason. निम्न कारणों से हम देख सकते हैं कि अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग क्रॉप्स उगाई जाती है। तो वो है डिफरेंट टोपोग्राफी। हम टोपोग्राफी की कई बार बात कर रहे हैं कि टोपोग्राफी हर जगह की अलग-अलग होती है। डिफरेंट सॉइल, मिट्टी हर जगह की अलग-अलग होती है। मिट्टी के अकॉर्डिंग हम फसल को उगाते हैं क्योंकि हर मिट्टी में कुछ ना कुछ स्पेशलिटी होती है, तो उस मिट्टी में वो किसी विशेष प्रकार की फसलें उगती है। क्लाइमेट अलग होती है। Different life style of people, जो लाइफ स्टाइल है पीपल का अलग-अलग देखा जाता है। तो अक्सर हम देखते हैं कि मैदानी भागों में सिंचाई की सुविधाएँ होती हैं, इरिगेशन फैसिलिटीज होती हैं, सॉइल फर्टाइल होती है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम होता है और मॉडर्न टेक्नोलॉजी जो ट्रैक्टर यूज कर सकते हैं। तो इस कारण से जो Agriculture वो लोग करते हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा प्रोडक्शंस करते हैं, मिक्स्ड क्रॉपिंग वो करते हैं, एक खेत में दो से ज़्यादा फसलों को एक साल के अंदर बोना को मिक्स्ड क्रॉपिंग बोला जाता है, वो की जाती है उनके द्वारा। मिट्टियाँ अलग-अलग होती हैं हर जगह पे, क्लाइमेट अलग-अलग है और लाइफ स्टाइल अलग है। इन कारणों से जो अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग फसल उगाई जाती है। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर। ये क्वेश्चन है बेटा डिस्टिंग्विश बिटवीन है दो प्राइमरी एक्टिविटी और टर्सरी एक्टिविटीज में हमें डिफरेंस बताना है। नंबर ए में। Number B subsistence farming and intensive farming में हमें डिफरेंस बताना है। तो let us start कि सब्सिस्टेंस फार्मिंग क्या होती है और इंटेंसिव क्या होती है। और पहला है प्राइमरी एक्टिविटीज क्या है और टर्सरी एक्टिविटीज क्या है। जैसे कि मैंने आपको बताया था बेटा, तीन एक्टिविटीज हैं, प्राइमरी एक्टिविटी, सेकेंडरी एक्टिविटी और टर्सरी एक्टिविटीज। प्राइमरी एक्टिविटी मतलब प्राथमिक क्रियाएं जो हम प्रकृति की मदद से करते हैं, जैसे Agriculture है नंबर वन, माइनिंग है number two, deforestation number three, hunting number four, These are called primary activity. तो primary activity are those activity in which we natural resource are obtain, जिसमें प्राकृतिक संसाधन इस्तेमाल किए जाते हैं। Agriculture है, माइनिंग नंबर दो, डिफॉरेस्टेशन नंबर तीन, हंटिंग नंबर चार। तो primary activities are those activities in which national natural resources are obtain. अब टर्सरी एक्टिविटी क्या है फिर? टर्सरी एक्टिविटीज यानी कि सेवा वाला क्षेत्र, सर्विस सेक्टर भी बोलते हैं। Tertiary activities are those activities which provide support to primary and secondary sector. जो प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर को सपोर्ट करता है। टर्सरी सेक्टर में ट्रांसपोर्टेशन आता है, बैंकिंग वगैरह आती हैं, और भी कई सारे लोग आते हैं टर्सरीज में, जैसे टीचर है, डॉक्टर है, लॉयर है, आपके बैंक्स हो गए। तो ये सब क्या करते हैं, प्राइमरी और टर्सरी सेक्टर को लिंकअप करते हैं, जोड़ने का काम करते हैं प्राइमरी और सेकेंडरी को। एग्जाम्पल देखते हैं प्राइमरी एक्टिविटीज के, एक्सट्रैक्शन जो है, हंटिंग और माइनिंग। हंटिंग करना शिकार करना जानवर का, और माइनिंग करना यानी खेत के अंदर से ड्रिलिंग के द्वारा या क्वेरिंग के द्वारा मिनरल्स को ऑब्टेन करना प्राइमरी एक्टिविटीज में आता है। टर्सरी एक्टिविटी में ट्रांसपोर्ट आएगा, बैंक आएगा, ट्रेड आएगा, और टीचर्स, डॉक्टर्स और बैंकिंग जो एटीएम फैसिलिटीज है वो भी टर्सरी एक्टिविटीज में आएगी। तो इस तरीके से हमारा आंसर पूरा होता है कि प्राइमरी एक्टिविटीज क्या होती हैं और टर्सरी यानी सेवा वाले क्षेत्र क्या होते हैं। Tertiary activity are those activity which provide support well to primary और सेकेंडरी सेक्टर। प्राइमरी और सेकेंडरी सेक्टर को सपोर्ट देने का काम करते हैं, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन है, हम जानते हैं ट्रांसपोर्टेशन की मदद से प्राइमरी सेक्टर में जो रॉ मटेरियल्स होते हैं, जैसे अगर हम गन्ने की बात करें, जूट की बात करें या कॉटन की बात करें, जो रॉ मटेरियल्स है एक बैकबोन जरूर है agriculture, तो रॉ मटेरियल का काम भी करता है इंडस्ट्रीज के लिए। जैसे अगर हम मस्टर्ड ऑयल की बात करें या सनफ्लावर की बात करें, जितना ये रॉ मटेरियल है इंडस्ट्री में जब जाएगा, फैक्ट्रीज में जब जाएगा, वहां पर इसका ट्रांसफॉर्मेशन होगा यानी मैन्युफैक्चर होगा, और उसके बाद जब तैयार हो जाएगा आज मान के कंज्यूम करने के लिए, उसके बाद वो क्या हो जाएगा, मार्केट में आएगा। तो ये सब प्राइमरी को मैन्युफैक्चर से जोड़ने का काम जो कर रहा है, सपोर्ट करने का काम कर रहा है, वो कौन कर रहा है? टर्सरी सेक्टर ही तो कर रहा है। सेवा वाला क्षेत्र है, फाइनेंस कराना है, किसी जगह पर इंडस्ट्री लगानी है, वहां पर बैंकों की मदद ली जाती है। Come to the next question कि सब्सटेनेंस फार्मिंग और इंटेंसिव फार्मिंग किसे कहा जाता है। अगर हम सब्सटेनेंस फार्मिंग की बात करें, सब्सटेनेंस यानी कि जीवन निर्वाह जिसे हम बोलते हैं, अब देखते हैं भी सब्सिस्टेंस और इंटेंसिव फ़ार्मिंग किसे बोलते हैं। Subsistence farming is that type of farming practice. Subsistence farming is that type of farming practice the farmer raise agriculture crops for himself, जिसमें अपने परिवार के लिए, अपने जीवन निर्वाह के लिए खेती करता है, उसको बोलते हैं सब्सिस्टेंस फ़ार्मिंग। समझ रहे हैं आप? Subsistence farming is that type of farming practice in which the farmer raises agriculture crops for himself and his family, जिसमें अपने लिए, अपने कंज्यूमर, अपने परिवार के लिए, क्योंकि ये स्मॉल प्लॉट ऑफ़ लैंड में की जाती है, छोटे हिस्से में की जाती है, और परिवार के लोग ही इसमें इंगेज रहते हैं, केवल परिवार के लोग ही रहते हैं, यानी कि हम आउटर लेबर को हायर कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता। अब भाई अपने परिवार के भरण पोषण के लिए उगा रहे हैं और इसके बाद प्लॉट भी छोटा होता है, ज़्यादा किसान थोड़ी, ज़्यादा लेबर थोड़ी हायर करेंगे इसमें। इंटेंसिव फ़ार्मिंग की अगर हम बात करें, intensive farming is an agriculture, जो इंटेंसिव फ़ार्मिंग है agriculture प्रैक्टिस उसको बोलते हैं in which efforts are made, उसमें प्रयास किए जाते हैं प्रोडक्शन को बढ़ाने के, विथ एडेड यूनिट ऑफ, जिसमें ज़्यादा लेबर भी ऐड किए जाते हैं, एंड कैपिटल, और कैपिटल भी ऐड किया जाता है, कैपिटल बैंकों से वो लिया जाता है, क्योंकि नई टेक्नोलॉजी जो है, ट्रैक्टर यूज करना है, पेस्टिसाइड्स यूज करने हैं, इरिगेशन फैसिलिटी के लिए पंपिंग की सुविधा करनी है, तो इन सब चीज़ के लिए कैपिटल जरूरी होता है। ज़्यादा लेबर लगाए जाते हैं। रेज टू और थ्री क्रॉप, एक साल में दो से तीन फसलें उगाई जाती है, जिसको मल्टीपल क्रॉपिंग कहा जाता है। इंटेंसिव फ़ार्मिंग में ऐसा किया जाता है, लार्ज प्लॉट ऑफ लैंड में की जाती है, ज़्यादा लेबर हायर किए जाते हैं और मॉडर्न टेक्नोलॉजी की मदद से इसमें प्रोडक्शन बढ़ाने का प्रयास किया जाता है, और एक साल के अंदर दो या दो से ज़्यादा फसलें उगाई जाती हैं इंटेंसिव फ़ार्मिंग में, जिसको क्या बोलते हैं बेटा, मल्टीपल क्रॉपिंग भी बोलते हैं। जब एक, एक साल में एक खेत के में दो या दो से ज़्यादा फसलें उगाई जाती हैं, उसको मल्टीपल क्रॉपिंग बोला जाता है। House hold labour are use. अब इस सब्सटेंस में जैसे मैंने बताया कि अपने परिवार के लिए ही भरण पोषण के लिए ये खेती की जाती है, तो इसमें परिवार के लोग ही लेबर यूज किए जाते हैं, परिवार के लोग ही होते हैं हाउस होल्ड लेबर। लेकिन इंटेंसिव फ़ार्मिंग में आउटसाइड लेबर is hired, जो आउटसाइड बाहर के लिए लेबर होते हैं वो हायर किए जाते हैं इसमें। अब subsistence farming is done on traditional basis, एक ट्रेडिशनल वे में की जाती है, जैसे टूल्स से, जैसे कुटले की मदद से या डलोटे की मदद से ये वाली खेती की जाती है। इंटेंसिव फ़ार्मिंग में एक्स्ट्रा टूल्स, जैसे ट्रैक्टर का यूज किया जाता है या मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज की जाती है इंटेंसिव फ़ार्मिंग में। सब्सटेंस फ़ार्मिंग में ओल्ड टूल्स का प्रयोग किया जाता है, जैसे बैलों की मदद से खेतों की जुताई की जा रही है या गोबर का यूज किया जा रहा है खाद के रूप में, और महिलाएँ क्या कहते हैं, डलौटे का यूज़ कर रही हैं, जबकि एक्स्ट्रा टूल्स यूज़ किए जाते हैं इंटेंसिव मॉडर्न टूल्स यूज़ किए जाते हैं इस वाली में। इसमें पुराने कुटला खुरपे से ये खेती की जाती है। Production is main for own family, जिसमें प्रोडक्शन किया जाता है सब्सटेंस में, वो क्या किया जाता है? ओन फैमिली, उसके परिवार के लोग ही भरण पोषण के लिए होती हैं, वो स्मॉल प्लॉट ऑफ़ लैंड में की जाती है वैसे भी, और परिवार के लोग ही इसमें इंगेज रहते हैं। एक्स्ट्रा टूल में भी आया है, जैसे मैंने बताया था। अच्छा मैं ये दो बार लिख चुका हूँ, सॉरी। इसमें भी production is mean for own family आप कहेंगे, production is means for family. Production इसमें फैमिली के लिए किया जाता है। एक्सेस क्रॉप यानी कि ज़्यादा जो फसल है एक्सेस क्रॉप सेल की जाती है इन द मार्केट. जो ज़्यादा फसल होती है कंज्यूम से बाहर जितना कंज्यूम करते हैं वो रख देते हैं, लेकिन जो एक्सेस क्रॉप्स होती है वो excess crop sale in the market, excess crops market में बेची जाती है। इंटेंसिव में क्योंकि मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं, ज़्यादा यूनिट ऑफ लेबर हमें चाहिए, कैपिटल चाहिए, और दो से तीन फसलें हम इसमें जब उगा रहे हैं, एक्स्ट्रा टूल्स यूज कर रहे हैं, तो जो प्रोडक्शंस यहाँ भी फैमिली के लिए तो कर रहे हैं, लेकिन फैमिली में प्रोडक्शंस के बाद जो एक्सेस क्रॉप होती है अपने कंज्यूम करने के बाद एक्सेस जो है उसको क्या कर देते हैं, वो they sell in the market. और इस तरह से हम देखते हैं कि जो फसल होती है वो नेक्स्ट ईयर फिर उगाने के लिए बीजों को कंजर्व करके रख देते हैं ये, और अपने परिवार के उसके साथ साथ जो सरप्लस हम किसे कहेंगे, production is mean for family and surplus भी लिख सकते हैं आप एक्सेस क्रॉप की जगह। Surplus crops may be sale by the farmers, farmers के द्वारा क्या की जाती है, मार्केट में बेची जाती है। अब इसमें तो सरप्लस होगा नहीं, सरप्लस क्रॉप्स कहाँ से होंगी, क्योंकि जो परिवार हाँ ऐसा हो सकता है कि एक स्टेट में एक जो फसल है वो भरण पोषण वाली है, वहीं वो फसल दूसरे स्टेट में इंटेंसिव Agriculture है। ऐसा कैसे हो सकता है? मान लो हम उड़ीसा की बात करें, उड़ीसा के क्लाइमेटिक कंडीशन के अकॉर्डिंग, सॉइल की फर्टिलिटी के अकॉर्डिंग हो सकता है वहां पर जो चावल है वो जीवन निर्वाह वाली हो, या कि ज़्यादा प्रोडक्शन ना करती हो, परिवार के लोग अपने छोटे से खेत में वहां पर धान उगाते हो अपने अपने कंज्यूम के लिए, लेकिन इतना ज़्यादा तो नहीं होगा ना वहाँ की वो सेल कर लें वो। तो उड़ीसा में जो ये राइस है, जो सब्सटेंस है, वहीं ये राइस पंजाब में इंटेंसिव Agriculture हो सकता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर इतनी ज़्यादा मात्रा में चावल होता है और वेस्ट बंगाल में कि वहाँ सॉइल की फर्टिलिटी भी है, ज़्यादा लेबर भी वहाँ हायर किए जाते हैं और मॉडर्न टेक्नोलॉजी की मदद से वहाँ क्या होता है, ज़्यादा चावल होता है। तो परिवार के साथ कंज्यूम करने के साथ साथ एक्सेस जो सरप्लस राइस है वो अदर स्टेटों में एक्सपोर्ट किया जाता है या सेल किया जाता है। तो साफ हो गया। हो सकता है जो एक Agriculture एक स्टेट में सब्सिस्टेंस है, वही क्रॉप दूसरे स्टेट में इंटेंसिव हो सकती है। ये डिपेंड करता है वहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशन पर, सॉइल की फर्टिलिटी पर, इरिगेशन फैसिलिटीज पर, क्लाइमेटिक कंडीशंस पर बेसिकली, और सॉइल की फर्टिलिटी और टोपोग्राफी। ये चीज़ें जो हमने बिगिनिंग में पढ़ते आ रहे हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं जो क्रॉप्स के प्रोडक्शंस के लिए ज़रूरी होती हैं। तो I hope you understood and you have written. Perhaps, uh, you may face, uh, difficulty in, uh, reading my writing, but even then I am once again I am repeating what I have written in the lines. Production is mean, यही वाली लाइनिंग लिखनी है आपने, यही की वाली। Production is mean for, production is mean for family लिखना है या ओन फैमिली। सरप्लस क्रॉप्स या excess crops may sell in the market by the peasants. तो इस तरीके से हमारा Agriculture चैप्टर में जो मैंने आपको बताया था कि गोल्डन फाइबर किसे बोलते हैं, वो जूट को बोलते हैं। हॉर्टिकल्चर क्या है? हॉर्टिकल्चर जिसमें, जिसमें कि क्रॉप्स जो है, मतलब वेजिटेबल जो है, फ्रूट्स हैं, फ्लावर हैं, इनका प्रोडक्शन किया जाता है, उसको हॉर्टिकल्चर बोलते हैं। ऐसे ही सेरीकल्चर है जिसमें सिल्क का उत्पादन होता है, एपीकल्चर है जिसमें शहद का उत्पादन होता है। तो, और इस तरह से बहुत सारे क्रॉप्स हैं, अलग-अलग प्रोडक्शंस किया जाता है। Thank you for supporting me for writing the question and answer in your copy, because, uh, the copy, uh, the copies, uh, in the copies which you are doing the work, that copies work may be observed after reopening the school. तो you should write, क्योंकि अगर आप लिखते हैं तो आपकी राइटिंग सुधरेगी और आपको याद भी होगा, आपकी स्पीड भी बढ़ेगी। तो लिखने के मुझे लगता है कि काफ़ी फ़ायदे हैं। अगर हम लिखते हैं इन क्वेश्चन आंसर्स को, इसके काफ़ी फ़ायदे हैं, नुकसान तो कुछ है नहीं, डिसएडवांटेजेस कुछ नहीं है, एडवांटेज ही एडवांटेज हैं इसके। तो थैंक यू।